असलाम उलेकुम क्लास आज हमारा सब्जेक्ट सीजी इसका वीक थ्री है और वीक थ्री में जो हमारा लैब का एजेंडा है वो है चेंजिंग कलर और फॉंट साइज और टेक्स यह हमारा में टापिक है इसके उपर हम प्रोग्राम करेंगे लास्ट वीक जो हम लोगों ने देखा था हम लोगों ने रैंडम क्लास के अबजेक्ट बना के रैंडम नमबर चिर्ट करके उनको ऐजे पोजिशन यूज किया था जो हमारा पैनल था उसकी लोकेशन यूज किया था और उन रैंडम लोकेशन के उपर हमने पहले तो पहले ट लगे टेक्स पील्ड और टेक्स मंधा है उनिआ अको सकता है कर सकते हैं उसके बाद सवाहाँ नमबर लिखखा ठाइब काम क्या करता है इस प्रिमनान रबस नंबरं मोफ यूं मरें ट्र कंविणिंग तबे हमेज था और द्मक्ताई पैनल हम लोगोंने लगाया हुआ था उस पैनल के माउस के उपर जब भी हम माउस क्लिक करते थे उस पैनल के उपर ले जाकर तो माउस क्लिक के इवंट पे हमें क्या होता था वह जो हमने टैक्स लिखा हुआ है और नमबर लिखा हुआ है वह टैक्स उतने टाइम्स उस पैनल के उपर अब्र के लेका करेंग का अब्र Πिलेस ता ये हम ने लास्ट वीक में PD time बॉन की या था था आज भी हम रैडंटम क्लास के foi यूज करेंगे लेकिन आज रैंडप क्लास की को अप्लाई करेंगे और उनको अप्लाई करेंगे कि छलते हैं आपने maravil की तरफ है सियह सबसे पहले तो हम पर्जेक्ट टेइड करते हैं जाब पर्जेक्ट करेट करते हैं मारा वीग । ऌर उ कि अई सब्सक्राशिया सब्सक्राइब इसके बाद करते देट किस क्लास से? JFrame , इसकी आप सुपर क्लास बन गया है जब हम यह काम कर लेते थे तो फिर हमें इस अब्जेक्ट की जरूरत नहीं रहती थी इसको इसको हम डिलीट कर देते थे और यह अब्जेक्ट जहां पर भी यूज हो रहा है हम इस खोड डिलीट कर देते थे उसके बाद हम क्या काम करते थे हम अपना सारा का सारा काम जिए के कंस्ट्रक्टर में ही करते थे इसलिए हमें इनिशिलाइजर की भी जुरूरत नहीं होती थी तो इनिशिलाइजर को भी हम डिलेट कर देते थे इस फंक्शन को पूरे के पूरे फंक्शन को हम डिलेट कर देते थे ठीक है, फिर जी, आज का जो हमारा टास्क है, आज के टास्क में हमने क्या करना है, जो हमारा फ्रेम है, उसके उपर एक पैनल एड करना है, सबसे पहरे हम क्या करते हैं, जी, डिजाइन पर जाते हैं, डिजाइन वीव पर जाकर हमने अपने ड्रैगन ड्रॉप की मज़़ से, अपने जो है फ्रेम है हमारी जो विंडो है उसका हम साइज तोड़ा सैट करते हैं 500 by 400 मैंने इसका साइज सैट कर लिया ठीक है और इसको टाइटल देते हैं हम टाइटल में हमने लिखा जी बेसिक विंडो यह हमारी बेसिक विंडो है बेसिक विंडो तैन फिर हमने क्या किया जी हमारे इस यह जो हमारा कॉंटेंट पेने जो इसका ड्राइंग एरिया है इसके उपर हम एक पैनल एड करते हैं हमने पैनल सेंटर में आड किया तो यह पूरे के पूरे इसके उपर अप्लाई हो जागा तो इस पैनल का हम ले आउट चेंड करते थे एपसुलूट ले आउट कर दिया पैनल का नाम हम चेंड कर लेते थे ड्राइंग पैनल कर लेते हैं और हमारे पैनल का जो साइस है वह जितना हमारे इसका गैट कॉंटेंट पैनल का साइस है वह पूरे पूरा पैनल का हमारा साइस होगा यह काम तो हम लोगों ने कर लिया अब हमने क्या करना है जी इसके माउस के प्रैस के ओपर हमने फंक्शनल्टी पर फॉर्फार्म करनी है तो हम चलते हैं जी सोर्स कोड की तरफ हमारे हम दोग यहां पर आए हम पर आकर हमने क्या किया थी जो हमारा ड्राइंग पैनल है इस पर एड्ट किया ड्राइंग पैनल dot add mouseListener mouseListener को add किया और यहां पर हम करते थे new mouseAdapter यहां पर हमने आड़ किया new mouseListener का anonymous function बनाया और यह हमारे पास आगया mouseReleased यह कुछ functions हमारे पास आगया mousePressed का जो हम लोगोंने override करने होते हैं तो हम mousePressed का code लिखते हैं यहां पर mousePressed के function में आकर हम लोगोंने वाकी functions को minimize कर देते हैं यह जो इसके override functions रते हैं वह सारे के सारे आ जाते हैं आप जो भी यूज करना चाहें वह यूज कर सकते हैं mouseExit, mouseIntered, mouseClicked यह सारे के सारे इसके override function हैं हम सिरफ mousePressed को use करेंगे mousePressed पर जाके हम क्या काम करते थे? सबसे पहले तो हमें graphics का object चाहिए होते था तो हमकर करते थे graphics की class को एक object create करते थे graphics j is equal to drawingPanel dot add graphics drawingPanel dot get graphics करते थे इस panel के graphics को get करते थे हम यह काम करते थे इसके बाद अब हमारी आती है main logic main logic का हमारी होती थी उसके लिए एक function last week भी हम लोग उने बनाया था अब पिर हमें एक function की जुरूद पड़े कि जिसमें हम randomly numbers generate करेंगे और उन numbers की मदद से colors को भी set करेंगे और font भी set करेंगे हमारा जो text होगा उसके color भी set करेंगे और font भी set करेंगे तो एक और काम हम लोग करते थे वह यह के हमारा पैनल क्यूंके यहां पर बना होता था तो इसको हम यहां से खुत्म करते थे और इसको create यहां पर object जो है यह पैनल का object start में create करते थे ताके जब हम function में इसको use करें तो हमें access हो इसे पैनल का object दुनाना है अमने drawing panel और इसको हम private करते होते थे ठीक है जो अब हम यहां पर अपना function लिखते हैं function में आते हैं सबसे पहले public और return type function का नाम क्या होगा color and font लिखते है function का नाम हमारा color and font argument argument यह function अब graphics अब इस function के अंदर हमें क्या काम करना है सबसे पहले तो हमें एक random class का object चाहिए इसका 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 object हमने create किया r is equal to new random इसका इसके बाद हम लोग loop लगाते थे multiple locations get करने के लिए तो हमें यहां पर multiple locations नहीं चाहिए हमें multiple locations पर हम जो हमारी string है वो प्रेंट करा सकते हैं लेकिन जो हमारा task है task में हमें लिखा हुआ है बस task में multiple size में और multiple randomly colored हो और randomly sized हो अगर हम multiple positions पर कराते हैं तो हमें जादध वाजय हो जाएगा कि हमारा task है multiple colors में है multiple size में है at a time हमें show होगा तो उसके लिए loop यूज कर लेते हैं for int i is equal to i equal to 0 then हमारा जो i होगा हम ऐसे करते है 10 या 5 5 राक लेते हैं 5 values को हम print कराते है i less than 5 हो then i plus plus या ये लोग की body आ ले लिए इस body के अंदर हम सबसे पहला कां क्या करते है सबसे पहला कांप्र जो हम लोगं ने करना है वह यह है int x location random location जो हम लोग पहले भी generate कर जोके है वो generate करते है int x is equal to r.next int function call किया next int के अंदर हमने value pass करनी है हमारा जो drawing panel है या हम value pass कर देते है for 50 हमने लोग उने width रखी होई थी 400 तो हम width जो है आम इसकी 500 हमारी width थी और 400 हमारी height थी तो हम ऐसे करते है 350 जोनों को pass कर देते है 350 and int y is equal to r.next int और इसमें value pass करते है 350 then यह हम लोगों ने random locations get कर ली 5 times उसके बाद जी हमें चाहिए है random font भी चाहिए है तो और random font के लिए मैं करता हूँ int एक variable बनाता हूँ f और यह करेगा जी r. हमार पास r. next int को काल करेगा और font में maximum जो font देना जाता हूँ वो 40 रखता हूँ 0 से 40 तक कोई भी font हमार पास एक value आ जाएगी then फिर हमें color चाहिए है जब भी हम कोई color यूज करते हैं तो हमारा जो color होता है वो बैसिक तीन colors पर पाइंड कर रहता है red, green और blue पे red, green और blue की value हमें चाहिए होती है जो के maximum value जो होती है वो 255 तक होती है और इन 0 से लेके 255 तक इन तीनों की values को adjust करके हम एक निया color generate कर सकते हैं तो इसके लिए सबसे पहले हमें red की value चाहिए होगी int red करता हूँ, red is equal to r.nextint और यहां पर maximum value है 255 then फिर int green is equal to r.next next int और यहां पर भी आज अर्गुमेंट 255 यह maximum value होती है then फिर int blue इन तीनों के combination से हम हमारे सारे के सारे color generate हो जाते हैं तो इसलिए हम red, blue और green की value को access करते हैं r.nextint और यहां पर भी maximum value 255 अब आप मारे पास values तो आगी हैं तो हम color class का object create कर लेते हैं color हमारी color की class है java के awt की color class का हमने एक object create किया clr color नाम ते देता हूँ मैं और यहां पर हम देखेंगे हमारे पास int rgb आ रहा है जो हमारा पास int यह वाला जो function है int r ले रहा है int g ले रहा है int b ले रहा है red, green और blue की values को ले रहे हैं और एक color जनेरेट करके अमें यह देगा और वह color हम color के object को pass करेंगे इस constructor को हम इसके call करेंगे तो यह हमारा पास red की जगह पे हम value पास करेंगे ऑर green में green और blue पे जो हमारा blue random generate हुआ हुआ है then फिर अब हमने color तो generate कर लिया हमें font जो हमारा graphics class है उसका अगर हमने font set करना हो तो वह font class का एक object लेती है ठीक है तो इसलिए फिर आमें font class का भी एक object मनाना पड़ेगा font java की एक AWT class है f and t is equal to new font और यह जो new font है इसमें हम आप यो लोग यह देखें जो second number पर है string ले रहा है name int style और int size ठीक है तो इसको हम select करते हैं string name में हम null pass कर देते हैं या अगर आप कोई भी select करना चाहते हैं string name में select कर सकते हैं तिलाल में null pass करता हूँ और style में हमार पास जो है plane style देते हैं font dot plane font dot plane style मेंने दे दिया और जो हमने size देना है क्योंकि हमने size पर काम करना था size जो हमने randomly number generate किया है वह हमने size देना है जो हमारा maximum number 40 तक था तो size पर हम f की value पास कर देते हैं तो यह हमारा font object भी create हो गया अब हमने क्या करना है जो हमारा graphics का object जो है जो है जो है अर्गुमेंट आ रहा है उसका color और font हमने size set करना है तो हम करते हैं जी डॉट करेंगे और set font करेंगे और यहां पर font का object पास करेंगे हमारा पास जो है एफ एंटी अब जो भी हम स्ट्रिंग ड्रा करेंगे तो उसके उपर यह क्योंकि इस ग्राफिक्स object की मदद से करेंगे तो इसके उपर यह font और यह color रेंडमली जो हम लोग generate कर रहे हैं अर बार तो यह apply होते रहेंगे लाइक मैं करता हूं जी डॉट ड्रास्ट्रिंग करता हूं जी डॉट मुंूप यह एकष को कि एस खर यह पास जो मारपास एकस में वैलू आई है और य्याए मलोग ने फंक्सन एस अपना और अब हम इस कुल करते हैं माूस के PRESS के प्रिप जो हमारा माूस प्रेस कम हम लोगों ने फंक्शन वह ते हमा उसτοह करते हैं है dollar & current का हमारा एक फंडिर एक फंक्शन इंड फॉंड इस के अब आधर खना हुआ है और इसमें हमने ग्राफिक को पास करती है ठीक है अब हम इसको एक्जिक्यूट करके देखते हैं जब हमने इसको एक्जिक्यूट किया जी यह देखें जी यह हमारे पास जो है ग्राफिक्स लिखा हुआ आ गया एक तो तीन चार पांच क्यूंकि हमने लूप चलाया था तो पांच मत पास ग्राफिक्स मुख्लिफ पॉंट में और मुख्लिफ कलर में लिखा हुआ आ गया यह हमारा टास था इसमें थोड़ी सी चेंजिंग हम कर लेते हैं क्योंकि हमारे पास जो screen का, frame का हमारे size set नहीं किया हुआ इसलिए start में वो हमें show नहीं हो रहता है जब हम इसको maximize करते हैं तब हमें show होता है तो हम जाते हैं हमारे constructor में यहां पर, यहां पर हम करते है set size set size और dimension देते हैं इसको 500 then 500 इसके बाद जब हमें इसको call करेंगे तो हमारी window हमें show हो जाएगी यह देखें जी हमारे window show होगी है जब हमने इसके उपर click किया तो हमारे पास graphics show हो गया एक तो तीन चार और यह पांच यहां पर इसका size 0 1 या 2 आया है तो इससे जैसे यह बहुत चोटा से नज़र आ रहा है यह था हमारा week 3 का task जिसमें हम लोगोंने colors के generate करने random colors generate करना color की class के बारे में पढ़ा कि color की जो class object है वो कैसे एक color का object generate कर सकते हैं randomly और font कैसे generate कर सकते हैं और उसको graphics object में कैसे handle कर सकते हैं इंशाला आप लोगों को समझ आई होगी अल्लाहफिस